अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं नाहिद सिद्दीकी और आज आपके लिए लेकर आई हूँ makeup on peach colour dress. High pony के साथ है, टू बी कंटिन्यूड करूँगी। हेयर स्टाइलिंग आपको नेक्स्ट वीडियो में शेयर करूँगी आपके साथ। तो यहाँ पे काम शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो मॉइस्चराइज़र हमने लगाया, कोको बटर आपके सामने वैसलीन का कोको बटर लगाया है और उसके बाद हमने ऑर्गेन्जा लगाई है किसकी, क्रिस्टिन की। मेरी मॉडल का कलर जो है फेयर है, आइवरी वाला कलर है, लेकिन अभी मैं आइवरी नहीं लगा रही हूँ, बल्कि क्रायोलान की 45 स्टिक यूज़ कर रही हूँ और मैं लिक्विड फाउंडेशन यूज़ कर रही हूँ 101 मेबेलिन की। आ, किसी ने मुझसे कमेंट्स में पूछा था कि फाउंडेशन पे आप बेस बनाकर दिखाएं, तो Party makeup मोस्टली मेरा ऐसे ही होता है कि मैं फाउंडेशन पे आ, बेस बनाती हूँ और थोड़ी सी अगर आप इसके साथ एक कुछ स्वैचेस आप समझें कि इस टीवी पेंट स्टिक की लगा लेते हैं तो आपकी बहुत अच्छी कवरेज हो जाती है। फिर उसके बाद हम यहाँ पे कॉम्पैक्ट पाउडर लगा रहे हैं और ये मैक का कॉम्पैक्ट पाउडर है और इसका नंबर है एन सी ट्वेंटी। तो यहाँ जनाब हमने समझे कि जो बेस बनाई थी उसकी फिक्सिंग के लिए एन सी ट्वेंटी से हमने कवर कर लिया और फिर एक पाउडर को या कॉम्पैक्ट को ब्लेंड करने के लिए हम जंबो ब्रश से हमने ब्लेंडिंग कर दी। यहाँ पे हम कॉन्टोर कर रहे हैं। आ, किसी ने क्वेश्चन पूछा था कि फेयर कॉम्प्लेक्शन के लिए कौन सी कॉन्टोर यूज़ करती हैं, तो मैंने कहा था कैमल कलर की जो होती है। अब ये कैमल कलर की आपके पास जो भी कॉन्टोरिंग किट है आप वो यूज़ कर सकते हैं। बहरहाल मैं इनका नंबर टू है क्रिस्टिन का, मैं उसमें से यूज़ कर रही हूँ। दो शेड्स हैं कैमल के, लाइट एंड डार्क शेड्स। और यहाँ पे मैं एरो के निशान से आपको ये बता रही हूँ कि कहाँ पे कॉन्टोर करेंगे, कान के आ, किस हिस्से से आपने कॉन्टोर किया, आपने कहाँ पे ब्लश ऑन लगाना है उसको मैं आपको पॉइंट आउट करूँगी। यानी कि कॉन्टोर आपका ख़त्म हुआ जहाँ पर, उसके ऊपर आप ब्लश ऑन करेंगे, लेकिन कॉन्टोर को भी साथ साथ लेके चलेंगे ताकि जो है वो उसकी हार्श लाइन आपको नज़र ना आए। इस तरह से आपने ब्लश ऑन किया है। फिर आप लगाएंगे हाइलाइटर और उसके बाद आप कर देंगे मेकअप फिक्सर। तो मेकअप फिक्सर आप हाइलाइटर से पहले लगा लेंगे तो फ़ायदा ही होगा कि थोड़ा सा वेट होगा आपका, आपकी स्किन, आपका बेस, और उसके ऊपर जब आप हाइलाइटर लगाते हैं तो उसकी पिगमेंट अच्छी आती है। तो बहरहाल पहले कॉन्टोर करें, फिर आप ब्लश ऑन करें और उसके ऊपर जो है आपने हाइलाइटर लगाना है, नोज़ पे लगाना है, फॉरहेड पे लगाना है, ठीक है। अब यहाँ पे एक नॉर्मल सा, कोई स्पेसिफिक नहीं है, कोई पर्टिकुलर ब्रांड नहीं है, मार्केट से मुझे नज़र आया जो कि फेयर कॉम्प्लेक्शन के ऊपर इसका कलर मुझे अच्छा लगता है कि ये वाला जो है वो ब्रो आईब्रोज़ को हमें शेप करने के लिए एक नेचुरल सी लुक देता है। तो इसके लिए हमने ये यूज़ किया, नो ब्रांड, जस्ट आपको मार्केट से जो चीज़ आपको समझ में आती है। जब आप काम करने लगते हैं तो आपका चीज़ें लेने का दिल करता है कि आपके क्लाइंट्स अच्छे पैसे दे रहे हैं तो आप उनको काम भी बेहतरीन करके दें। जनाब यहाँ पे आई बेस मैं यूज़ कर रही हूँ बीबीए की आई बेस, और बीबीए की आई बेस ज़रूरी नहीं है कि मैं यूज़ करूँ तो आप भी करें। आप 45 TV paint stick, ivory TV paint stick आप लगाएं और बहुत ही लेस क्वांटिटी में लगाएं और लगाकर आप उस पर कॉम्पैक्ट पाउडर या लूज़ पाउडर से उसकी फिक्सिंग कर दीजिए। तो इस तरह से आपको एक ऐसी सरफेस मिल जाएगी कि आप मेकअप कर सकें। आ, किसी का क्वेश्चन ये था कि आपकी पैलेट कहाँ से मिलेगी, क्या नाम है, तो ये कोई पर्टिकुलर पैलेट नहीं है। मैंने ख़ुद ही सारे कलर को असेंबल किया और मैंने ख़ुद ही कॉस्मेटिक्स जिनसे मैं लेती हूँ उनसे मैंने ये ऑर्गेनाइज़ करवाया है। और यूँ समझे कि ये गैलेक्सी, ये दूसरे चैनल पे मेरे पास ये अलग अलग गोल्डन, रोज़ गोल्ड, सिल्वर अलग अलग शेड्स थे, तो मैंने इनको कंपाइल कर लिया एक पैलेट के अंदर। हमेशा की तरह डी शेप कर रहे हैं आईज़ के पास, और ये समझे कि मेरी मॉडल की लेड का एरिया बहुत स्मॉल है और जब स्मॉल लेड का एरिया होता है तो मैं आउटर कॉर्नर पे वी बनाने के बजाय डी बनाती हूँ ट्रांजिशन लाइन पे। यहाँ पे हम जनाब कर रहे हैं आउटर कॉर्नर को डार्क ब्राउन से और इनर कॉर्नर को डार्क ब्राउन से, लेकिन डायरेक्ट मैं डार्क ब्राउन नहीं लगाती, उसके साथ पीच को मिक्स किया है। पहले लाइटर टोन के साथ आप काम करें, उसके बाद आप डार्कर की तरफ जाएं, तो इस तरह से बहुत अच्छी ब्लेंडिंग होती है। तो जनाब ये हम आइज़ को थोड़ा सा शेड को बाहर निका, निकाल रहे हैं ताकि एक एक्सटेंड हो सके, आइज़ जो है वो बड़ी लग सके, लंबाई में आपकी आँखों का शेप ज़्यादा लगे। सेकंड थिंग ये कि आप लोग कोशिश ये क्या करें कि वीडियो पूरी देखें, यूजुअली स्किप कर देते हैं और जो कुछ पॉइंट्स होते हैं, क्योंकि ज़ाहिर है एक घंटे की वीडियो को मैं यहाँ दस मिनट में करके आ, आ, ला रही हूँ और दस मिनट की वीडियो आप दो मिनट देखेंगे तो ऑब्वियसली आपको उतनी समझ में नहीं आएगी। यूजुअली क्वेश्चन करते हैं आपने लाइनर कौन सा लगाया, सौ दफ़ा की वीडियो में सौ दफ़ा बताई हुई ये बात कि मैं लाइनर कौन सी यूज़ करती हूँ। अब ज़ाहिर है आप वीडियो को फॉरवर्ड करेंगे तो फिर वही क्वेश्चन कमेंट में कर रहे होते हैं, तो काइंडली वीडियो पूरी देखा करें। अच्छा जनाब, हमने यहाँ पे लिड का जो बिल्कुल मिडिल पार्ट है हमने वहाँ पर आ, कट किया और जो हम बीच में हम ये गैलेक्सी का रोज़ गोल्ड कलर लगा रहे हैं, क्योंकि जो मेरा ड्रेस है मॉडल का वो है आ, कुछ पीच कलर का, तो ये रोज़ गोल्ड कलर दरमियान में लगा रहे हैं। और क्योंकि इसकी पर्टिकुलर हार्श लाइन ना रहे तो brown colour, matte colour again कि जब हम ये आउटर कॉर्नर पर ये जो मैं अप्लाई कर रही हूँ ये मैट कलर है और मिडिल में जो अप्लाई किया है वो मेटालिक कलर है।
मेटालिक कलर को हमेशा वेट करके ब्रश यूज़ करते हैं और जो मैट कलर है उसको ड्राई ब्रश से करते हैं। ड्राई ब्रश से करेंगे तभी ब्लेंडिंग सही हो पाएगी। तो ये छोटी छोटी ट्रिक्स होती हैं जो कि मैं आपको चाहती हूँ कि मैं बताऊँ और उन लोगों का बहुत सारा शुक्रिया, बहुत सारा प्यार उन लोगों के लिए जो इतने प्यारे प्यारे कमेंट करते हैं। एक मैं उनको आंटी ही कहूँगी, I think Azra aunty उनका नाम है। कमेंट में इतनी सारी दुआएँ कि बेटे मैं फिफ्टी प्लस हूँ और इतनी सारी दुआएँ, तो इतना इंकरेजमेंट मिलती है, इतनी खुशी होती है। मैंने उनका वो जो है स्क्रीनशॉट पे भी लगाया था अपने स्टेटस पर। तो बहुत सारा प्यार अज़रा आंटी आपके लिए। आ, पता नहीं शायद मैं नाम गलत ले रही हूँ तो बहुत माजरत, लेकिन बहुत सारा आप लोगों का प्यार जो मिलता है तो एक इंकरेजमेंट मिलती है मुझे काम करने की। यहाँ पे लिड पे हमने लगाया है, चंक्स लगाए हैं हमने, और ये चंक्स लगाए हैं मावी लेडी के आ, के चंक्स हैं। अब यहाँ पे मैं आप लोगों के साथ कुछ कमेंट्स शेयर कर रही हूँ जो कि मुझे रूपा सिंह ने और केमिस्ट्री रोड मैप्स और एक और हैं जो कि यूज़र एस डब्ल्यू समथिंग, तो इतनी अप्रिशिएटिंग, इतनी इंकरेजिंग कमेंट्स करते हैं कि फिर हिम्मत होती है, बहुत दिल चाहता है कि इनके लिए मैं करूं। और एक मैं अभी स्क्रीनशॉट कलेक्ट नहीं कर सकी, तो वो स्क्रीनशॉट मैं आपके साथ, एक आंटी हैं, उन्होंने इतनी दुआएं, मैंने उनको बहुत सारे प्यार वाला मैसेज कि मुझे लिटरली रोना आ गया था कि मुझे मेरी अम्मी की याद आ गई थी। और इससे मुझे याद आया कि आप लोगों को मेरा काम अच्छा लगता है तो प्लीज़ मेरी अम्मी के लिए बहुत सारी दुआएं कीजिएगा। वो जन्नत में है, रमज़ानों में अशराए मग़फ़िरत में जुम्मे के दिन मेरी अम्मी अल्लाह ताला के पास गई हैं। तो प्लीज़ आप मेरी अम्मी के लिए बहुत दुआएं कीजिएगा कि अल्लाह ताला उनकी दर्जात बुलंद करे। अपने बहुत ही ख़ास लोगों में, बहुत नेक लोगों में अल्लाह पाक ने रखा हुआ होगा मेरी अम्मी को। और मैं दुआ करती हूँ कि मैं इस दुनिया से जाऊँ तो मैं अपनी अम्मी के पास जाऊँ। तो बहरहाल ये प्यारी सी वीडियो मेरी प्यारी सी अम्मी के लिए, मेरी प्यारी सी अम्मी के नाम। तो आप लोगों को ज़रा सा भी मेरा काम अच्छा लगता हो तो मेरी अम्मी के लिए ज़रूर दुआ कीजिएगा। जनाब बैक टू वर्क, अम्मी का नाम आता है तो दिल भर आता है इसी तरह से। यहाँ पे हम लाइनर लगा रहे हैं और आप लोग अक्सर क्वेश्चन मुझसे करते हैं कि आपने कौन सा लाइनर लगाया है, तो यही है कि वीडियो अगर आप पूरी देखेंगे तो आपको आ, बिल्कुल एक एक प्रोडक्ट मैं बताती हूँ कि मैंने लाइनर, मैंने यहाँ पे जेल लाइनर लगाया है, फेसिट का जेल लाइनर है, बहुत अच्छी पिगमेंट है, बहुत ही जेट ब्लैक है, थ्री डी लैशेज़ लगाई हैं। कोई पर्टिकुलर ब्रांड की नहीं है, मुझे मार्केट में जो चीज़ अच्छी लगती है और मुझे लगता है कि मेरे क्लाइंट्स और मेरे मॉडल्स के लिए अच्छी हैं तो मैं ये चीज़ें ले लेती हूँ और कोई स्पेसिफ़िक ब्रांड नहीं है। और मैं अपने देखने वालों को यही बोलूँगी कि आप ब्रांड की तरफ ना जाएं। अभी ज़रा लाइनर पे देखिएगा कि इस तरह से आइज़ को ओपन करते हैं, एक लाइन बनाते हैं और इसके बाद उस लाइन को आउटर कॉर्नर से इस तरह से हम ब्लेंड कर देते हैं, मर्ज कर देते हैं। तो कभी इंशाअल्लाह ताला ट्यूटोरियल लाइनर का भी मैं करूँगी आपके लिए स्पेशली। यहाँ पे हम लिपस्टिक लगा रहे हैं और ये विएस्टा की लिपस्टिक है और और इसका नंबर है टेन टेन नंबर की लिपस्टिक है, न्यूड लिपस्टिक है और कुछ कॉफ़ी और ब्राउन के दरमियान का कलर है इसका। तो बहरहाल यहाँ तक आपको वीडियो में जो कुछ भी अच्छा लगा है आप ज़रूर अपने कमेंट से मुझे बताइएगा। अगर आप कमेंट ना करें तो, तो लाइक का बटन ज़रूर प्रेस कीजिएगा और मैं कुछ भी हाइड नहीं करती, आपको पूरी तरह से सिखाने की कोशिश करती हूँ। तो आ, आप एटलीस्ट मुझे लाइक का बटन मेरे लिए प्रेस कर दें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशंस आप तक पहुंच सके। अब यहाँ पे हम लिपस्टिक की फिक्सिंग कर रहे हैं। नंबर सेवन है इमली की मैट लिपस्टिक, बहुत अच्छी पिगमेंट है इसकी, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो फाइनली हमारा मेकअप हो गया है डन। हम मज़ीद हाइलाइटर प्रोमिनेंट कर रहे हैं। ये ड्रेसेस, ये ज्वेलरी, मेकअप, ये सब चीज़ें आपको मिल सकती हैं she and she by Naheed, Gulshan Maymar, Karachi, near Shafiq hotel Z two. तो आपके घर में हो रही है वेडिंग या पार्टी तो ज़रूर मुझसे मिलने आए, बुकिंग करवाएं। मैं करूंगी आपका इंतज़ार अगर आप कराची में रहते हैं, और अगर आप कराची से दूर रहते हैं तो मेरा बहुत सारा प्यार आपके लिए। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। इंशाअल्लाह ताला मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।